नमस्कार दोस्तों, डीडी रेट के एक और एक्शन वीडियो में आप सभी कस्पागत है, मैं हूँ आलोग, तो आज जो एक्शन वीडियो लेकर आया हूँ, इंडिया बैंस पाकिस्तान जिंदाबाद स्लोगन इन वर्ल्ल कप, हाँ, ये वीडियो बड़ा वाइरल हो रहा है कि भाई, एक पाकिस्तान सपोर्टर हैं, वो पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगाना चाहते हैं, लेकिन एक पुलिस वाला उन्हें आकर रोक दे रहा है और इस पर बड़ा बावाल माचा हुआ, बड़ा बावाल माचा हुआ, इस पर मेरा टिक क्या कहता है, वो मैं पहले उस वीडियो को दिखा देता हूँ, आपको देख लीचे अब चलिए देखते हैं कि पाकिसान की जहनता जो है, इस पर क्या कहती है, सनामजद का वीडियो है, देखते हैं आज आस्टेलिया वर्सिस पाकिस्तान का वर्ड कप का एक इंपॉर्टन टाक रहा था, लेकिन अफसोस के साथ कहना पड़ है कि पाकिस्तान हार गया और आस्टेलिया जीत गया, क्या कहेंगे इस पर आप? मैं यह कहता हूँ कि यह जो हमारा कप्तान है, बाबर आदम, वो सही जो अना मेनत करके काम नहीं कर रहे, समयाँ यह जितने भी वर्ल्ड कप के मैट हूँ है, इसमें इसकी काल कर दिक बिलकुछ सही नहीं आई, समयाँ, ट्वंटी ट्वंटी में इसने सही दिखाया हमें, तो आप डिवाना यह सही खेलनी रहा, जहां तो यह मुझे लगता है कि यह पैसे लेके खेल रहे, यह वतन के लिए नहीं खेले, इनको चाहिए वतन के लिए खेले, समयाँ, उसमें हमारी इजत होगी, समयाँ, और वकार होगा, और दूसरी बात तो यहाँ के हमारी अकुम सबसे पहले तो उनकी वो बाते माननी नहीं चाहिए थी, जिसमें हमारा वकार खराब होता, तो अगर गें हैं तो कम तक हम वकार के साथ तो बेचते, अब हमारे नारों पर भी उन्होंने पबंदियें लगा दी है, बिल्कुल ऐसा यह सर, आज औस्टेलिया वर्सिस पाकिस पाकिस्तान के मैच के दुरान देखा गया, कि पाकिस्तान की शर्ट पेने एक बंदा पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगा रहा था, वाइस हमें क्लियर समझ नहीं आ रही थी, लेकिन एक इंडियन पुलिस आफिसर उनके पास आया, उनके साथ उनकी बहस हो गई, दू खुशी होती है अपने खिलाजी के लिए, तो उसको अपने ज़स्दबा दिखाना चाहिए, जैसे कि इंडिया वाले जब चोका या छिका लगाते हैं, तो वो इंडिया जिंदाबाद बोल सकते हैं, तो हम क्यों नहीं बोल सकते हैं, समय हम भी तो मैच खेलने गें हुए, क हम नारा लगाएं अपनी टीम के उपर, आपने आएसीसी वालों को पैसे दिये हैं, पाकिस्तान ने आएसीसी वालों को पैसे दिये हैं, आएसीसी से पैसे पाकिस्तान को मिलते हैं, आएसीसी के टुक्रों पर पलता है पाकिस्तान, और आप उल्टा बोल रहे हैं, कमाल है इतना जूट प्रोपगेंडा फैला हुआ ना पूरे पाकिस्तान के अंदर कसम से गजब मामला यार गजब अपने वतन के लिए क्यों नहीं लगा सकते यह इनकी बहुत बड़ी ज्यास्ती है और यह हमारी अकुमर्ट की भी ज्यास्ती है कि वो उनको क्यों नहीं बोल रही कभी हम पाकिस्तान जिन्दाबाद के नहरे क्यों नहीं लगा सकते जो अगर पाकिस्तान के जिन्दाबाद के नहरे नहीं लगा सकते तो जितनी हैं भी टीमें आई हुई हैं उनके मुलक का भी नाम नहीं लेना चाहिए उनका भी लगा रहे हमारे पाकिस्तान के उपर क्यों पबंदी लगाई हूँ है कि मिस अंडेस्टेंडिंग भी तो हो सकती है नहीं यह निंज तो नहीं है यह इनकी सियासत है कि हमें नीचा दिखाने के लिए हमारी इज़त को जो खराब करने के लिए एक बात बताईए को पॉलिटिक कब नार लगा शुलंका जिन्दाबाद? कि यह उन्होंने पैसे लिए हमारी उकुम्मन ने, क्यों नहीं बोलती है, जो अगर नहीं बोल सकते हैं, तो हमारी टीम को वापस ही बुला रहे हैं, हम ऐसा वर्ल्ड कप नहीं खेलना चाहते हैं, जिसमें हमारी इसत नहीं हो, वैसे भी हमारी टीम वापस सी आने वाली जिस बैस दिना, कर आंका फोह खेल रही है, जी, बिल्कुल कोई कर चर्दी कि नहीं दिखा रहे, ना कोई बोलर ना कोई बैस्में बेस्मेन, एthem मोज़सससे को सकते हैं, इसको बोलते हैं, इसको लूखस को बोलते हैं, जो कारकर्दी पट इस इस से बहतर है, एस से ब्लित Auf近 प आज पाकिस्तान ने जो आस्ट्रेलिया के खिलाफ खेला है क्या कहेंगे उस पर हम फिर भी हार गए हम हमेशा हार गए मैं तो यह कोँगा कि आप देख लें वर्ल्ड कप जब से स्टार्ट हुए और हमारी जो अमीदें थी उन पर ने पानी भेर दिया और हमने सोचा वाद है यह इंडिया को हराएंगे यह एस्ट्रेलिया को हराएंगे मुझे तो मीद नहीं नजर आरही आगे इंग्लैंड वगरा यह न्यूजिलैंड को भी हराएंगे और जितना बुरा आज हा रहे हैं मतलब मारा मिटल ओडर देख रही हैं आपके बिल्कुल भी वह अच्छा नह इनुने तो देना उनकी जो भी प्रफॉरमिस आपके सामने हैं तो यह मुझे लगते हैं यह टॉप फोर में नहीं आएंगे जल्दी घर वापी साजिए आएंगे आज बले बाजो नेना हमारी बॉलिंग के पॉल खोल दी हैं आपने देखा हैं इस तरह और ने मारे हमें हम कि पॉल एन के जो पोल एन वो तो आपके फाले टो आप थो आप तो आप तो अब तो यह के वह जो जो बुकाया रह गया तो भी सामने आ गया तो यह मैं हमारे संहें देख लेए ना मार्री बॉलिंग काम कर रही है वो शहीना फरीदी जो वन फोरी इस पहा टाथ वहां था जो लास मैच वाना सब कह रहे थी यह फिक्स हो गया फिक्स हो गया इंडिया वाला तो आज उन्हें लगता है कि वह फिक्स वाली कसर भी निकाहल देंगे लेकर भो भी गई और आज वाली भी गई और यह मैच आपके सामने जहां पर मतलब इमन लग रहा था एक टाइम आया जब रिजवान और इफ्तहार घड़े थे कि हम मैच जी जाएंगे लेकिन कुछ पता नहीं चलता इनका हमेशा की तरह यह पाकिस्तानी अवाम को दुख देगे जाते हैं और रिसेंट लिए आपको पता चला होगा बाबर रिजवान ने अपने ट्विटर एकाउंट पे श हो गया ना इस वाजासे अच्छा आज के मैच के दोरान एक वीडियो बहुत जादा वारिल हुई है जिसमें देखाया जा रहा है कि एक पाकिस्तान की शर्ट पहने एक बंदा खड़ा हुआ है बैठा हुआ है पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगाया है इंडियन पुल में वर्ड कप के दौरान पाकिस्तान जिंदाबाद के नारों पर बैन लगा दिया गया है वहां के पुलिस पाकिस्तानी फैंस को अलाव इनी करी कि वो स्टेडियम के अंदर पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगाएं क्या कहेंगे आप इस पर मैं तो इसमें यही का हू पाकिस्तान जिंदाबाद इन्होंने लगाना है पाकिस्तानी वामने पहले यह किश्मीर में मना करते था इंडिया में बड़ा एक स्लोगन चलता है पीके एमके भी तो क्या आपको अच्छा लगेगा कि लहोर में मैं चल रहा हूँ इंडियन्स वहाँ पर गए हूँ और नारा लग रहा हूँ पीके एमके भी यह यह न शायद पीके एमके के भी कुछ ऐसा ही चलता है फुल फर्म बाकी जंता देख ले यार रहा है लगे गाका ऐसा हँर नारे हर जिंड़र कि नहीं लग सकते हैं कि क्यों नहीं लग सकते और इंडिया में तो कल को तराना चलने देना अगर यह इतने मझामना में पाकृति के घंडा होते हैं गया किली चारां तो हम बड़े होते हैं करते हैं रिसर एक माच में प्रणाटे यसे थो सब्ऩरुट अरे ब्रश्डफ हम तो कोई हम ने करते हैं यह डूए ब्लडाई चल रही आ हुआ यह यह लगाशन इसन गेम चाराणा है लड़कियों ने मेडल जीते तो हमारे जंड़ा लहराए गया ना ये प्रोटोकॉल है लेकिन पाकिसान जिंदाबाद बोलना आके भारत में ये प्रोटोकॉल नहीं है या भारत जिंदाबाद जाके लाहॉर में बोलना ये प्रोटोकॉल नहीं है वो हर देश के साथ होगा पाकिसान अगर वर्ड अप करेगा और वहां वरम करेगे तो हमारा घंडा लगेगा महाँ पे पाकिसान के सरजमी पर हमारा घंडा जाएगा वैसे ही आपका घंडा भी आया तो इसमें कोई हैरान होने वाली बात थोड़ी न अरे यार देखा कितना बड़ा काम हो गया भारत के जमीन पर पाकिस्तान का घंडा ला रहा है अरे ये कर्ड सी है भाई प्रोटोकॉल है पाकिसान का कोई बंदा अगर मालों पाकिसान का पीम आता है जब हमसे बात करने या करने कुछ तो भाई दोनों के घंडे लगे होते है न अगर भारत में बैठक हो रही है तो दोनों के घंडे लगे होते हैं पाकिसान में बैठक होगी तो दोनों के घंडे लगे होते है आप इंडियन हाई कमिशन पर चले जाई है पाकिसान ये जो वीडियो सोशल मीडिया पर वाइरल हो रही है इसमें कोई सदाकत ना हो हो सकता है ये वीडियो इस मैच की ना हो पुराने मैच की हो आप देखे ना चीजे वाइरल होती है उन्में भी सदाकत कुछ होती है कुछ नहीं होती ना अपके बात 50% ठीक है लेकिन मैं इसलिए एगरी नहीं करूँगा क्योंकि उन्होंने अपना जो है ना वो जर्फ दिखा दिया पहले वीजा इशू नहीं किया देन दाने बबास के साथ जो उन्होंने किया ते छोटी हरकते होती हैं इनसे जैनाब अबास वाली छोटी हरकत थी जैनाब अबास हमारे देवी देवताओं को गाली देंगी तो छोटी हरकत थी अगर छोटी हरकत थी तो जैनाब अबास को इतना लंबा चोड़ा माफी नामा क्यों लिखा और वो क्यों कह रहे थी कि नहीं मैं पहले वाली नहीं रही हू मैं बदल गई हूँ, पहले मेरी सोच पैसी थी, अब मेरी सोच पैसी नहीं है, क्योंकि अब करियर दाओं पर लग गया इसलिए अरे आपके यहां लोग तो इसी बात पर खुश हो जाते हैं, देखो रिजवान ने भारत की जमीन पर नमाज पढ़ी सीना चोड़ा हो गया, फक्र से हमारा हिंदूओं के सामने नमाज पढ़ यह चोड़ी चोड़ी वाते नहीं है, इंसान बड़ा नहीं बनता है, और जो हमारी टीम का पुर्थ पाक इस तक बाल किया गया, वहां के इंडियन लोगों ने उन्हें घरों में दाफ्त नहीं दे, यहां से भी तो आप देखे ना कि कितने बड़े जर्फ के लोग हैं इंडियन्स, देखें इस बात को अमने अप्रिशेट किया और खाया वा कोई बंदा नी बूलता, तो पाकिस्तानी टीम भी भूलेगी कि इन्हें अगर खिलाया उनको, तो वो हम हमेशा याद रखेंगे यह भी आएंगे, तो यह भी खिलाएंगे, इंडिया आए पाकिस्तान में, क्यों नी खिलाएंगे, इनको इंसे अच्छा काना खिलाएंगे, यही बात तो हमेशा अपनी हर वीडियो में कहती हूं कि हमें जो है प्यार और महबबत का पेगाम देना है, अगर इस तरह कि हकायक जानने की कोशिश करनी चाहिए कि वीडियो कप कहां कैसे बनी और किन लोगों ने बनाई चंद लोगों की वैसे हम पुई कंट्री के साथ नफरत नहीं कर सकते ना ऐसा तो कहीं भी नहीं होता ना इंडिया की इतनी अबादी है करब से ज्यादा तो हम यह नहीं कहते ह लेकिन कुछ इनसान होते हैं जिनमें यह ने चीजें पाई जाती है और वह इस हरकत को कर जाते हैं ना चाहते वह भी तो वह हो गई और वह सामने आगी आज का सोशल मेडिया कैसे चुपा सकते हो आप यह जीजे तो बस वह चल रही है देखे बाकि बैस्ट आफ लग पाकि की नियुद और एस्ट्रेयला इंडिया तो बट अच्छी जा रही है नहीं यह आप कह नहीं आपका नमान आज पाकिस्तान और इस्ट्रेलीया के मैच के दू रांच वीडियो बहुत राल हो रही है जिसमें देखा जा रहा है कि पाकिस्तान की टी-शिर्ट पहने बंदा प पुलिस आई और उन्होंने इसको मना कर दिया कि आप स्टेडियम के अंदर पाकिस्तान जिंदाबात के नारे नहीं लगा सकते क्या कहेंगे आप इस वीडियो के हवाले से ये बात जब लोग के जब वर्ल का पनाउस हुआ था ये तब ही से क्लियर था कि ये होगा नजम से ट बात के सब्सक्राइब करें इस पॉसिबिलीटी के हो सकती है सदाकत है वह सकता है वो कुछ और बात कर रहे हूं मेभी दोनों तरफ हैं मेभी और मेभी नॉट बट स्टिल जो आज कल के सरकम्सांसिस जो कुछ पीज़ चल रहा है इनिया पाकिसान को जो हमारी एक खाम खा की लगा उसमें यह प्रिटी माच अबियस की हुआ होगा अपको लगता है कि पाकिसान की टीम को इंडि प्लेक्रोंड देखें और उसमें मैच करें तो हम भी एसी करते हैं हम सिरलंका निजो दुबई केल लेता है हमें इंडिया जने की क्या सुरत थी लेकिन उन्हें सेक्योर्टी इशूस थे ना क्या सेक्योर्टी इस्टे यहां बाकी टीम जाई उन्हें क्या हुआ वह प्रॉ क्या को दमाका हो गया फ्लानी पार्टी का नाम आगया आप लोगोश हो कि हां यह न्यूल है इसकी टी आर पी होनी चाहिए हमें कैसी बाते कर रहे हो यार अभी डिल महीने पहले बाज और में धमाका हुआ पचास से जाधा लोग मारे गए क्या बात कर रहे हो तुम पचास कर वाले का जिसको मानते हो जो टीटीप आये दिन हमले कर रहे है दिन पाकिसानी फौजी मारे जा रहे हैं दिन कि कमाल की बात है न अच्वा भारत में बता दो कहां थमागा हूँआ तक पहँचले आठ दस सल में बता दो बैठ मैं आज रहूं की बात लेकर क già con तो आपको लगता है कि हमारी टीम को नहीं जाना चाहिए था, अगर हमारी टीम नहीं जाएगी और हम भी इस तरह की चीज़े ही करेंगे, तो दोनों मुलकों के दिर में तो फिर नफरत कभी भी कम नहीं होगी, और एक दोस्ताना महल कभी भी काइम नहीं होगा, तो लगता है हम लोग पाकिसानियन टीम को बड़ा पसंद करते हैं, विराट कोली हो गया, हमारे जितिजा पगया है, सारे हमें बड़े प्यारे हैं, महिंदर सिंग धुनी, हम सुरू से बच पन सवन को देखते हैं, हमारे लिए भारे बड़ी इज़त है, लेकिन स्टिल, अगर कोई हमारे कभी आपने देखा है कि हमारे मुलक में कोई दूसरी टीम आई और हमारे पाकिसानियों ने उसके उपर ट्रॉलिंग की हो, कभी भी नहीं करते हैं, वो एक सर्टन लेवल की मीम्स होती हैं, जो यह तो इस तरह की मीम्स हैं, कि आप उस गले बंदे की सेलफ रिस्पेक्ट को चेड़ रहे हो, और स्टिल हमारे कैप्टन साब की उपर मार्स हैं, इस अच्छिल परसन के ठीक हमें यहां पर अच्छी ऑस्पटैलिटी मिल रही है, नहीं कि इवसे कुछ जेस्टर, लेकिन जो कुछ हो रहा है, किसी को छुपा हुआ तो नहीं है, हम लों को सबसे आखर म मिलें तंग करके, इसकी पीसे क्या रही जांदी, बाकी दुनिया आ सकती है, पाकिसान के लिए क्या मसने है, हमारे तो बार्डर मी मिलते हैं, इतना को बड़ा सफर भी नहीं था, आपको इन सब के वीचे क्या परपर्स लगता है, इंडिया का, परपस नहीं है, यह वो कि अवाम एक दूसरे से नफरत नहीं करती, लेकिन पॉलिटीशन उस चीज़ को देखें, क्या होता है, इस रैदर आप पीटी आई के आप नून लीग के हो, आप जनरलिस आप, आप यूनिवस्टी लेवल में आप छे दोस्तों, सारे गटे हो, यूनिवस्टी के बाद आ आप बैठना छोड़ दोगे आपस में, आप बैठते हो, आप गपे मारते हो, दूसरे की बेस्टी शेसी करते हो, लेकिन हमारे क्या चाहते हैं, चाहिए वो पीटी आगे हैं, चाहिए नून लीग के हैं, क्या हम लोग लड़ें, उनको इस चीसे मतल़ है, यही काम वहाँ पे हो रहा है, टूनेशन थियोरी यह नहीं थी कि हम में लड़ाओ, बस वो यह बताना था कि हम दो लोग हैं, हमारी मज़भी थोर्ट्स डिफरेंट हैं, लेकिन अज़ा हम लोग सेम हैं, हुमन ग्रॉंड पर तो हमारे में कोई डिफरेंस नहीं है, हाँ कोई डिफरेंस न ना आये वल्ल कप खेल, हम चाहते थे, लेकिन हमारी चाहत पूरी नहीं हो पाई, क्योंकि पता था पाकिस्तान को कि अगर हम नहीं गए वल्ल कप खेलने, तो ICC क्या बुरा हाल करेगी हमारा, यह एशिया कप नहीं है, यह इंटरनाशनल क्रिकेट काउंसिल है, ICC है, उससे आप पंगा लेंगे तो बड़ा मुश्किल है देखे कल को वर्ल्ड कप पकर पाकिस्तान में हुआ तो ऐसा तो नहीं कि इंडियन टिंग जाने से मना करते हैं पाकिस्तान में पाकिस्तान जन्दाबाद के नारे को भारत में नहीं बोलना चाहिए यह जान बूँज्च कर बोला जाने बाध देखिए यह पॉलिटिकल नारा है पहली बात दूसरी बात खेल की तरिफ कीजिए प्लेयर की तरिफ कीजिए मैच की तरिफ कीजिए पाकिस्टान जिंदाबाद कहने की क्या धोलत है उसके बाद पहले मैं आपको एक वीडियो जाओ competition हो रहे हैं देख लिया तो जब आपका पाकिस्तानी क्रिकेट बोर्ड का चेर्मन कहता है कि हमने अपने टीम दुश्मन मुल्क में बेजी है तो अभे बेगारतों दुश्मन मुल्क से कैसा वो चाहते हो अटेंशन जब आपने पहले ही अलान कर दिया कि हमने दुश्मन मुल्क में भेजा है तो फिर तो दुश्मन का वार जहिलना पड़ेगा ना फिर तो हम ना करने देंगे पाकिसान जिन्दवाद के नारे नहीं लगने देंगे लगा कि दिखाओ फिर शुरुआत आपने करी ना आपने अपनी टीम को कहा भारत को दुश्मन मुल्क करार दिया बयाना कर दिया अपने मीडिया के सामने आप दिल में छुपा कर रखते हैं मन में बोलते हैं अलग बात थी आपने तो चैलेंज करते हुए कहा ना अरे दुश्मन मुल्क भेजा है आपने टीम खेलने के लिए तो जब आपने हम पर कीचड उच्छाला जवाब यह तो मिलेगा ना भाई और हूं मिलता रहेगा आप भी दे देना यार भारत की टीम आप कहां भी जाए देते रहना करते रहना कौन सा आप लोग छोड़ देते हूं चैंपियन्स ट्रॉफी में आपकी टीम जब जीत गई मैच भारत से पिछली वीडियो में 2013 बोल दिया था दो 2017 की चैंपियन्स ट्रॉफी थी आपके ही पाकिस्तानी कह रहे था ना बाप कौन है बाप कौन है बाप कौन है जिस पर मोहमच श्रमी को गुस्सा आ गया था लिज देख ले वीडियो तब याद नहीं आता है तब याद नहीं आता है कि बीहेवियर कैसा होना चाहिए क्या नहीं होना चाहिए और आज जब पाकिसान जिन्दाबाद के नहरे मत लगा देना ठीक है बराबर हो जाएगा आप लोग बताएं बाई कमेंट करके जल्दी मिलता हूं एक और ने वीडियो के साथ नमस्कार जाहिए झाल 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 झाल